स्टार्ट के आज है स्टुडेंट्स लेक्चर आज का चलिए गुड मॉनिंग स्टुडेंट्स स्वागत आपका आज के लेक्चर में और आज हमें स्टार्ट करने जा रहे हैं एक नुमेरिकल प्रोलम से ही स्टार्ट करेंगे लेक्चर को तो आज velocity of sound का एक formula आपने देराइव करके उसके numerical करने वाद में, ठीक है, इसला जो मने lecture पढ़ लिया था, lecture no.1, उसके बैसे इस पर एक छोटा सा numerical बहुत यह आसान था, सीट और नीट लेवल का है, ठीक है, देखिए आराम सीफे, चलिए, सुरवात की जाए, एक वाफिर से स्वागल था आपका, आई, एक wave of wavelength, एक wave है, जिसका wavelength कितना है, 0.60 cm, तो मेटर में convert कर लेते हैं, पहले ही, जब दी कुछ काम करना पड़ेगा, आप देख लेंगे से, त यह एर मेडियम है, okay, it travels at a speed of 300 meter per second, speed दिया है कितना, 300 meter per second, will it be audible, audible होगा, तो डिपेंड करता है कि frequency क्या है, हाँ या ना, हाँ या ना, frequency डिपेंड करता है, कैसे देखिए, अगर frequency 20 Hz से, frequency 20 Hz से 20 kHz के बीच में है, then this audible, अगर less than 20 है तो वो इंफरासोनिक होती है, अगर greater than है, 20 kHz से, तो वो होती ही, ultrasonic will not be audible, तो हम चेक करेंगे कि तीनों में से कौन सा case हो सकता है, लेकिन उसे चेक करने के लिए, हमें निकालना पड़ेगा क्या, frequency, frequency find करते है, velocity दिया है, wavelength दिया है, frequency find करना है, gets it, तो V equal to क्या होता है, F lambda, V speed है, F frequency, lambda, wavelength है, क्या आ जाएगा, V by lambda, V 300 upon, lambda कितना, 0.6 into 10 की पावर, minus 2, okay, इसको पर भेज़ दे, 300 into 10 की पावर 2, upon 0.6, point हटा दो, 10 हो गया, 65, 30, 50 into 10 की पावर 3, यानि कि, 50 kHz, क्या 50 kHz, it is greater than 20 kHz, हाँ, given, मतले, जो frequency हमें मिला है, वो क्या है, 20 kHz से जादा है, और है के नहीं, है भी, देखिए, जादा है, जादा है, तो क्या होगा, यह ultrasonic होगी, क्या ultrasonic हम सुन पाते हैं, नहीं, नहीं सुन पाते हैं, so, not audible, यानि कि, यह चमगादर वगरा को ही सुनाई देगी, या फिर, अल मतली राजनीती नहीं थी इसमें, चलिए, लिखा जागला पढ़ते हैं, अब अपना आज का topic स्टार्ट होता है, velocity of sound, और sound केसी wave है, longitudinal wave है, three dimensional है, mechanical है, which requires medium to travel, which requires medium to pass through from one region to another region, सही है, चलिए, यानि कि, sound wave के बारे में, कुछ-कुछ हमने चर्चा की थी, थोड़ा सा रिकॉल करते हैं, चर्चा ये हुई थी, कि sound wave always travel in the form of compression, rarefaction, compression, rarefaction, compression, rarefaction, compression, rarefaction, compression का मतलब था, जहां पर pressure maximum है, pressure maximum है, तो वहां पर density भी क्या रहेगी, maximum है, maximum है, maximum रहेगी, कि अबने पढ़ा, rarefaction में just क्या है, उल्टा है, क्या है, कि pressure रहेगा, minimum, pressure, minimum रहेगा, density भी क्या रहेगी, minimum रहने वाली है, चलिए, ये हमने पढ़ा था, crest और truff होते हैं, in the case of transverse wave, okay, वहां तक बात संदमा आ गई, pressure और density के respect में, उसके बाद हमने पढ़ा था, कि sound wave longitudinal wave है, this date, सारी चीज़े बात की, अब हमना अपना जो अगला topic है, वो है, velocity of sound, कि sound अगर, travel करता है, तो travel करेगा तो, यहां तो air medium करेगा, या फिर medium कुछ भी, पानी में भी हम बोलते हैं, तो पानी में भी sound wave travel करती है, यान कि medium change हो सकता है, लेकिन velocity of sound क्या होगी, या हर बार same रहने वाली है, या हर बार different रहने वाली है, तो आपने देखा है, कि normal अगर आप रूम में खड़े हैं, जा air medium है, वहां बोलते हैं, थोड़ा दीमा सा बोलेंगे, तब भी सुना जाता है, पानी में चले जाईए, काला बगरा में, सुमी पोल में, वहां से अंदर जाके बोलना, पता है नहीं चलता क्या बोला है, मतलब बोलते हैं, आवाज आती हैं, लेक यह है, टोपिक लगाई है, velocity of sound, velocity of sound, velocity of sound, और sound के bracket में लिख लेजिए, longitudinal wave, यानि कि, velocity of longitudinal waves की बात कर रहे हैं, या पिर sound waves आप समझ सकते हैं, ठीक, चलिए, केमरा में एक बार चेक कर देता हूं, फिर मुझ टायम नहीं मिलेगा इच में, चलिए, ठीक दिख रहा है, velocity of sound wave में क्या है, कि in general, in general, समझते जाएगा, इसका derivation अपने नहीं है, इसका derivation अपने syllabus में नहीं है, sound wave का जो step board के coding syllabus है, काफी कम है, जो हमने लगबा कवर कर लिया है, कुछ-कुछ दो-तीन टोपिक हो रहे हैं, उनने कवर करेंगे, जिनका derivation है, उनका मैं बताते जिनका derivation नहीं है, उनको हम numerical point of view से पढ़ेंगे, तागी question आप solve कर से लिए, ठीक है, in general, velocity of sound is given is v equal to square root of e by rho, v है velocity, e है elasticity, v है velocity, e है elasticity, ठीक, और rho है density, rho क्या है, density है, चलिए, rho हो गया, density, rho हो गया, अपना density, चलिए, अब इसमा अगला, क्या, कि, जो sound wave है, sound wave जो होती है, वो medium की requirement रखती है, sound wave requires, required medium to travel from to travel, ठीक है, तो इसमें हमने medium define नहीं किया है, कि इन जंदले, नहीं पता, कौन से medium में ये velocity की बात कर रहा है, कौन से medium में ये velocity की बात कर रहा है, नहीं पता, तो वो पता करने के लिए मैंने कहा, कि medium जो हो सकते हैं, वो तो तीन तरह के होंगे, solid, liquid और gas, लेकिन, इसे categorize किया हमने दो तरहों से, एक solid medium में, दूसरा, liquid और gas, liquid और gas, अब elasticity का consult आएगा, solid medium के लिए, यानकि solid object के लिए हमने define किया है, यहाँ पर सिधा ही लिख देते हैं, कि solid medium में, अगर speed of sound, यान velocity of sound का formula लिखना है, that will depend on v equal to y upon rho, y क्या है, young's modulus, y क्या है, young's modulus, rho क्या है, density, ठीक, rho क्या है, density है, तो यह हुआ, इसका, liquid और gas की अगर बात की जाए, इनके लिए हमने यहाँ पर define क्या है, velocity is equal to, b by rho, b क्या है, bulk modulus, b है, bulk modulus, और rho है, density, ठीक है, किसकी density क्या है, सारी चर्चा करेंगे, लिखिए अभी तब, general हम लिख चुके, student, अब देखिए, क्या है, अब यह ऐसा है, इस चीजे कैसे change होने वादी, उसे समझते हैं, v equal to square root of e by rho, इस formula का कोई मतलब भी नहीं रहा था, जब तक कोई medium define नहीं होगा, ठीक है, लेकिन हाँ, स्टार्ट के लिए, यहीं से चलना पड़ता है, फिर हमने कहा कि, v equal to y upon rho हो जाएगा, अगर यह solid medium की बात करे तो, और v equal to, b upon rho हो जाएगा, अगर यह बात करता है, liquid और gas medium की, सही, यहाँ तक चीजे clear cut, अब इसके बाद, student 8 point लिखिए, जो elastic city में पड़ा था, कि for gases, for gases, या फिर gases, two bulk modulus we have defined, for gases, we have defined, two bulk modulus, यह कहां पड़ाया था, यह आपको, lecture number 1 या 2 में, properties में पड़ाया गया है, तो उसको एक बार गोथरू कीजी, bulk modulus भी, दो bulk modulus पड़ाया थे, दो छोटे से formula थे, पहला था, isothermal, bulk modulus, bulk modulus, और दूसरा था, adiabatic, यह adiabatic, bulk modulus, वहाँ पर, इसका मैंने symbol यूज़ किया था, e theta, theta temperature के लिए, और यहाँ पर, adiabatic के लिए मैंने यूज, यहाँ पर जो दिखाया है, e phi दिखाया है, यानिकि, elasticity में, यह दो point जो पड़े थे, इसमें e theta यूज़ हुआ था, और यहाँ पर e phi, और e phi इकवल टू लिखाता, gamma p, gamma वही यह ratio है, cp over steel, अब हमें क्या करना है, इसी concept का हम यूज़ करने वाले हैं, यहाँ पर, velocity of sound के formula, तो यह point लिखिया आगे बढ़े, अगला हपना newton's formula, for speed of sound, लिखिये, newton's formula, for speed of sound, newton's का क्या कहना था इसमें, देखेंगे, newton का क्याना है, कि अगर sound wave, travel करती है, किसी gas medium से, यहाँ पर अपनी लिए gas medium कौन है, हम हवा की बात कर रहे हैं, याने कि air की बात करते हैं, तो उसके लिए, velocity का जो formula था, define होगा था क्या, B by rho, अभी हमने पढ़ा, कि liquid और gas के लिए क्या होता है, B upon rho होता है, लेकिन newton के according कुछ changes थे, क्या थे, उनका कहना था, कि sound wave, जब किसी gas medium याने की, air के थूप प्रोपगेट करता है, तो यह जो process होगा, वो isothermal process होगा, isothermal process, याने की temperature क्या रेने वाला है, constant रेने वाला है, तो अगर temperature constant रेने वाला है, तो इस बात का इसे क्या लेना देना है, वो देखते हैं, तो देखिए, अगर हम इसे ideal gas consider करते हैं, तो ideal gas का equation क्या है, PV equal to nRT, अब temperature क्या है, constant है, constant है तो यह temperature constant हुआ, अब यह RR तो already क्या है, constant है, n क्या होगा, gas के लिए constant रहेगा, तो P into V is equal to constant, सही है, अब क्या किया, कि constant अगर है, इदर में differentiate कर दूँ, तो यह 0 हो जाएगा, ठेक है, फिर आगे कि हम चर्जा कर सकते हैं, तो हम क्या कर रहे हैं, differentiate कर रहे हैं, बोद साइड, differentiating बोद साइड, तो यहां मैंने लिखा, D for differentiation of P multiplied by V, is equal to D for differentiation of constant, यह मिरा दे रहाँ परवल, तो यहां से, D of P V is equal to D of constant, अब constant चाहे कोई सा भी हो, उसका differentiation क्या आने वाला है, 0, तो यह 0 हो गया, अब यहां पर लग जाएगा आपका क्या, U into V का rule, जो आपने पढ़ा है vectors में, neat वालों के लिए, और मैस वाले जानते ही हैं, उन्हें बताने के जुरूत नहीं, तो P को बाहर रखा, V का differentiation आगया क्या, P dV, P dV आगया, प्लस V को side में रखा, और यह P का क्या आगया, Dp, is equal to constant का तो क्या हो गया, 0 हो गया, अब यहां से, हम pressure की चर्चार करना चाहेंगे, pressure को निकालना चाहेंगे, ठीक है, तो P dV, is equal to minus का, V dp, और यहां से, इस dv को अगर, denominator में भेश देंगे, तो क्या जाएगा, minus का, V dp, upon dv, यहीं सब एक formula बन जाएगा, और जो की बहुत आसान भी है, V equal to minus के dp, over dv upon v, अब कुछ दुम्ला दुम्ला से याद आ रहा है, वो दुम्ला दुम्ला से क्या है, देखिए, कि bulk modulus में, bulk modulus के अंदर, V equal to minus के dp, upon dv by v, ऐसा होता है, तो इसको क्या लिखा जाता है, bulk modulus, यानि यह formula है किसका, bulk modulus का, ठीक है, तो, यहाँ से इसी का आगे, P equal to, यह पूरा जो term है, वो क्या बन गया है, bulk modulus, कब बना यह bulk modulus, जवाब में condition लगाए क्या, temperature क्या होना चाहिए, constant, तो यह constant temperature, यानि की isothermal के लिए, सही, तो B I, is equal to क्या जाएगा यहाँ पर, P आ जाएगा, और यहाँ पर, isothermal के लिए यहाँ भी क्या लिखेंगे, B I, और B I का value, यहाँ put करते हैं, तो क्या जाएगा, V equal to, square root of B I, इसका value रखो, P upon rho, इसको लिखो, फिर से में पूरा एक बार, to the point बताता हूँ कि, क्या हुआ इस पूरा गटना क्रम में, ठीक है, देखा जाए इससे, यह कुछ brightness तो ज़्यादा ही बढ़गी है, इसकी, लिक्विड और गेस के लिए, वेलोसिटी का फॉर्मॉल आया था, क्या, B upon rho, सही है, लिक्विड और गेस के लिए, फॉर्मॉल आया था, यह हम बात कर रहे हैं, गेस के लिए अब, ठीक है, तो न्यूटन आया, न्यूटन ने कहा, कि एक साउंड वेव है, ट्रेवल कर रही है, गेस मीडियम से, तो यह साउंड वेव थी, तो न्यूटन का अजम्शन था, कि यह जो प्रोसेस है, वो क्या होगा, आईसो थर्मल प्रोसेस होगा, आईसो थर्मल प्रोसेस होगा, तो उसने कहा कि आईसो थर्मल के लिए बी अपॉन रो आप लिखते हैं तो मैंने बी नहीं लिखकर के यहाँ आई लिखा और यह रिपरजेंट कर रहा है आईसो थर्मल बल्क मोड़स को अब मैंने कहा अब हमें दी आय का विल्लू फाइंड करना है उसके लिए जो गेस है वो हमने माना कि आईडिल केस है तो पी वी इक्वल टू क्या आएगा एनाटी तो मैंने कहा यह कॉंस्टेंट है तो यह तो दोनों वैसे भी कॉंस्टेंट है पी इक्वल टू कॉंस्टेंट आया ठीक है फिर दोनों तरफ हमने डिफ्रेंट्टेंट किया वो मैं वापस नहीं बता रहा ठीक है पी इक्वल टू माइनस के डी पी अपोन डी वी ओवर वी यह कहानी क्या है बल्क मोर्लस की है यह बल्क मोर्लस की कहानी का वाई जब टेंप्र क्या था कॉंस्टेंट था यान कि आईसो थर्मल क्रोसेस था इसलिए मैंने इसे भी आई लिखा यानि कि आईसो थर्मल आईसो थर्मल बल्क मोर्लस यानि कि सीधा सा है वहाँ P put कर देना है तो final formula अगया P upon rho correct यह था मतलब सीधा साब को यह रट लेना है P upon rho कि Newton ने बताया कि velocity जो होगी वो P upon rho होगी P is the pressure and rho is the density ठीक है तो अब हम इसके जाच करेंगे क्या उसने सही बताया था क्या उसने सही बताया था कि इस बात की हम जाच करना चाहेंगे कैसे करेंगे देखी तो Newton के according velocity of sound यह होता है in a gas medium तो हम हवा के लिए बात कर लेते हैं हाना gas ही है हम बात कर लेते हैं हवा के लिए for air for dry air medium मतलब सूकी हवा एकदम हमने माने मतलब यह air मौल हवा है चाड़ और उसमें sound wave travel कर रही है बताओ उसकी speed तो practically भी no 10th class हम पाट रहे हैं कि velocity of sound कितना होता है 3,3,2 meter per second यही आना चाहिए यही आना चाहिए हम चेक करेंगे क्या इस formula से वही आता है क्या ठीक है ज़ले देखा जाओ P upon R तो for dry air medium NTP normal temperature and pressure इस normal temperature and pressure इस normal temperature and pressure की condition पर pressure का formula क्या value क्या 1.01 into 10k power 5 newton per meter square density of a dry air it's 1.293 kg per meter value put करते हैं then we will get the answer 1.01 into 10k power 5 upon 1.293 सब कुछ MKS में है तो answer जो आना meter per second माना है इसे solve करेंगे you will get around 280 meter per second अरे रे रे इसने तो पूरा काम इखराब कर दिया क्या आना शेकर 332 और ये लेकर आया 280 क्या काम का ऐसा वेग्या निख्या है क्या निख्या लेकिन काम का है कैसे हमें ये तो पता चला कि practically value कितनी है 332 यहनि कि practically velocity of sound v is equal to 332 meter per second theoretically theoretically velocity of sound it comes out to be 280 meter per second क्या दोनों में बहुँ ज़ादा difference लग रहा है ना कहाँ 280 और कहाँ 330 ये तो बहुँ ज़ादा error है तो ये तो बात confirm होगे कि Newton के formula में कुछ ना कुछ mistake थी ज़ादा mistake नहीं हो सकती लेकिन कुछ ना कुछ mistake ज़रूर थी वो लगबग आसपास ही था क्योंकि 50 meter per second कम था अगर इतना कम था तो क्यों था उसकी हम चर्चा करेंगे सबसे बहुँ हम check करते हैं कि कितना कम था कितना error था ठीक है तो यह लेखिए error के हम बात करते हैं तो वी practically error percentage of error original value minus theoretical upon original यही तो होता भी 9th class में बड़ा था जब में बहुत छोटा था है के नहीं ऐसा आपको कहना था मुझे नहीं original value है 3 3 2 और कितना मिला 280 upon original फिर से कितना 3 3 2 into 100 percent इसको solve कर लीजे कितना जाएगा it's around 16 percent बहुत बड़ा error है यह तो है के नहीं अगर फिजिक्स में plus minus 5 percent हो तो कहा जा सकता हाँ भी your algorithm लेकिन 16 percent बेवकोस ही कर दी इसे अब ignore नहीं किया जा सकता ignore नहीं किया जा सकता that means जो Newton's formula है उसमें कुछ correction required है वो correction एक scientist के द्वारा दिया गया था ठीक है तो अगला हम लिखेंगे Newton's formula required corrections तो यह correct formula नहीं मिला यह हमें याद रतना है ठीक है चलिए तो कौन था जिसने यह सही formula दिया लेपलेस एक नया scientist जिसने physics और mathematics दोनों को हिला के रख दिया था बहुत बूरी तरीके से लेपलेस correction उसने कुछ correction किया क्या correction किया उसने कहा कि जो sound wave है मानलो वो travel कर रही है मानलो वो travel कर रही है तो gas medium ही travel कर रही होगी क्योंकि हम gas medium की बात कर रहे हैं और यहां अपने लिए gas का मतलब है air medium ठीक है अब उसने कहा कि जब यह process हो रहा था तो उसका assumption कुछ और था न्यूटन ने क्या माना था it's a isothermal process उसने कहा नहीं मैं सही हूँ adiabatic process उसका क्या कहना था adiabatic process ही है adiabatic process say that means there will be no exchange of heat no exchange of heat no exchange of heat ठीक है और adiabatic है तो starting में formula क्या था v equal to square root of b by rho तो न्यूटन आया तो न्यूटन नहीं हम पर i लगा दिया isothermal कर दिया अब यह आया इसने कहा कि adiabatic है तो adiabatic है तो we will use adiabatic elasticity adiabatic elasticity जिसका अभी मैंने बताय था कि b इससे a लिखेंगे और elasticity मैंने पढ़ा है इसका formula क्या होता gamma p इससे derive भी कर देंगे तो यह b a आ जायेगा b a मतलब adiabatic elasticity ठीक है adiabatic elasticity तो उसने कहा भी adiabatic process होगा तो मों अठा करके यह adiabatic लगा तो बस हो गया काम खतम और b a का value क्या होता है gamma p upon rho यह लो भई ख्याल खतम हो गया इसका तो यह तो होगे direct conclusion अब मैं यह भी बदा देता हूं mathematics वालों के लिए अब नेट वालों के लिए काफी important है अथा नहीं कि बस खेल खतम करदाना नहीं खेल खतम नहीं हुआ है यह तो result आगे है वैसे ठीक है यूज करेंगे लेकिन मैं बता भी देता हूं कि कैसे आती है चेक करना जबूर है चेक करेंगे से भी कि यह सही था यह नहीं ठीक है तो for adiabatic process we know adiabatic process क्या केता है कि P into V की पावर गामा P into V की पावर गामा is equal to constant यह adiabatic तो simple differentiate both sides कर दिया तो एक बार इसको बाहर रखो फिर इसका differentiate करो यह 0 फिर V को बाहर रखेंगे and D of P is equal to 0 अब ठीक अब खुसो खुसी होनी चाहिए चलिए x की पावर n का differentiation याद करो n into x की पावर n-1 तो यहां क्या V की पावर गामा n की n into V की पावर गामा-0 यह गामा है यह V है थोड़ा difference समझाना plus V की पावर गामा और यह DP is equal to 0 is equal to 0 अब क्या कर रहे हैं अब क्या कर रहे हैं आप कुछ नहीं करो P into गामा V की पावर गामा-1 is equal to minus K DP V की पावर गामा सही है अब इसको मैं क्या कर दे रहा हूं नीचे बहत दूँ कोई दिकत नहीं मैं यहां लिख देता हूं एक बार प्यारे विध्यारतियों ध्यान से देखते रही है नजर हटी और दुरगट नहीं यहां पर गड़ जाएगी कि कब कौन सा वेरिबल कहां चला गया ठीक है चलिक तो तो क्या जाएगा इट कमसाव टू भी हमें कुछ से मिस्टेक क्या है अचले ब्रें भी अब लचश्र वृ मेर डीभी हमें में भी जाएगा टैकहां यहां लेकलन भी दैभी टो यहां लिख देता रो में टो लजल्क यह ना जैशा पिछली बार आए था खील है एको रूंस्यट तो बार न करते हैं मैंनस के DP अपोन डी वी यह वी की पावर घामा कुसम यह तो डी वी है एचाल की पावर गामाक इंट। वी की पावर मानस dodge क्ता हैं यह खेल除 यहोल वी कि पावर मानस वन यानों यह एक अपोन वी यह क्या है बल्क मोडलेशर खत्म अना पी गामा तो इसी को थम्हें बल्क मोडलस कहा है तो यह क्या लिखा था बी ए इस इकुल टू गामा तो डेरिविशन नहीं जाएंगे तब भी चलेगा हमें किल डायर्ट यह याद रखना है अब हम चेक करते हैं क्या यह सही है जी हाँ आईए जल्दी आईए है चेक करते हैं तो वी इक्वल टू गामा पी अपॉन रो गामा रेशियो होता है सीपी ओवर सीवी का है तो हम बात कर रहे हैं यहाँ पर अपना मीडियम क्या है ड्राय एर है उसके लिए डेंसिटी कितना होता है 1.293 किलो ग्राम पर मिटर क्यूब वावा क्या बात है याद हो होता है 1.01 into 10 की पावर 5 newton per meter square गामा क्या करेंगे गामा तो डिपेंड करता है monoatomic gas या diatomic gas है तो यह diatomic gas है कौन air कैसे क्यूंकि dry air में तो nitrogen भी होती है oxygen भी होती है argon भी होता है CO2 भी होते हैं और भी बहुत सारे compound लेकिन most predominant पावर इसमें यह nitrogen होता है 78% oxygen होता about 20% तो 70 और 2098 परसंट तो यही हो गया यानि कि dominant factor कौन है diatomic और diatomic के लिए value कितना होता है इसका 1.4 तो गामा का value है 1.44 air medium तो value put कर देता है खेल कतम करता है इसका value put कीज़े कितना आता बताईए गामा गामा कितना 1.4 into P रो कितना 1.293 इसको solve करेंगे we will get the answer around 330 meter per second ठीक है तो जो कि एक्तम correct है हना एक्तम क्या है correct है यानि कि laplace ने जो बताया था वो गटना सही थी कहां पर बताया यह for NTP यह सारी हमने गटना कहां किये नॉर्मल temperature and pressure तो आखिरकार हमें formula मिल गया जो laplace ने बताया तो हमें यह रट लेना है यही दिमाग में छाप लेना है इसी से सवाल बनने वाला है ठीक है चली और ज़चा करते हैं थोड़ी सी अई मन नहीं भरा है कि नहीं पढ़ करके तो V equal to square root of gamma P upon rho gamma P upon rho तो यह है velocity of sound finally जो हमें पता चली और जो कि एकड़म correct answer भी देता है ठीक है correct answer भी देता है तो उससे पहले एक छोटा हमें recall करवाता हूं चीजों को फिर से याद करवाने के लिए कि gas medium में हमने कहा कि velocity equal to होगा square root of B by rho सभी B bulk modulus था rho density फिर एक scientist आया Newton Newton ने कहा कि process जो होगा वो isothermal होगा तो हमने कहा कि आइसो थर्मल है तो मैं क्या करता हूं B I लिख देता हूं B I मतलब isothermal bulk modulus थीक है फिर एक दूसरा scientist आया lapless उसने कहा कि process जो होगा वो क्या होगा adiabatic होगा तो मैंने कहा ठीक है हमारी बात ही माल लेते हैं तो B A लिख दिया A for adiabatic ठीक है अपन रो दोनों की बाते मानी हमने check करना चाहा कौन सही है तो इसके लिए इसका formula निकल के आया कि B equal to होता है पी अपन रो यानकि B I का value क्या होता है पी जो हमने elastic settlement define किया थो ठीक है तो diet आपको याद रखना derivation ने जाना है B A कितना था gamma P upon rho इसने value दिया मुझे 280 इसने मुझे value दिया 330 तो this one is correct यह गलत तो यह जो गलत है वो भी दिमाग में रखना है अना गलत सवाल भी बना करके सही मैं पूछेगा पूछेगा वे इसमें क्या क्या जा सकता है ना चलिए इसमाद है अब हम यह comparison लिख लेना काम आएगा ऐसा नहों कि हाँ हाँ समझ मागया है लिखना नहीं है तो गामा जो है student वो है ratio of cp over cv ठीक ना cp over cv यानकि गामा इसे गामा कहते हैं जो हमने ktg में पढ़ा है या फिर thermodynamics में भी पढ़ा है गामा equal to cp by cv या तो आपको cp और cv दिया हो तो गामा निकालना या फिर degree of freedom दिया है तो 1 plus 2 by f यह formula यूज करना अगर degree of freedom यूज करवाना चाहे हो यानकि degree of freedom दे दे तो गामा निकालने के यह formula यूज करेंगे तो f क्या है degree of freedom? degree of freedom का मतलब होता है कि कोई भी atom कितनी direction में independently motion करवाता है जो आप क्याटिजिम पढ़ चुके उसके बारे हम चर्चाल नहीं करेंगे अब यूज करना हो अब गामा का हम value याद भी रखना चाहें तो वो भी कर सकते हैं इट डिपेंड्स के गेस कैसी है, मोनो एटुमिक या फिर डाइटुमिक या फिर ट्राइटुमिक ठीक इन तिनों से जाड़ा ओपर नहीं जाएगा, don't worry, जाएगा तो KTG में उपने पास ओर फ्रमूले हैं तो गामा इक्वल टू यहां होता है 1.6 इसका कोई unit होगा नहीं, आफ टॉल इस रेश्यो है इसमें होता है 1.4 and here it is 1.33 ठीक है, आप चाहें तो वो fraction value जो याद रखना चाहें वो भी रख सकते हैं, जैसे चाहें आप, जैसी आपकी इच्छा, तीनों में देखिए हैं क्या मैसा ही गामा greater than 1 होता है क्या हाँ 1 से बढ़ा है, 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 1 से बढ़ा ह और आगे बढ़े, और आगे बढ़े से लगते हैं, अब अगला है इस्टो डेंटिस में, अगला ये है कि PV इक्वेल टू एनार्टिक होता है, हाँ से बहुत बढ़िया है, ये तो होता ही है, जीवन बर होता आया है, मॉल क्या होता है, ये ते भी आज ही गिरना था, आज क्या भी ही गिरना था, चलिए गिवन मास, और किपटल म क्या है, मॉललर मास, ठीक है, चलिए तो इंटू R multiplied by T अब इसको मैं यहां लिखता है इधर लाओ इसे P V equal to small m upon capital M R T V को हटाया V को यहां लिखा V को यहां लिखना है न यह लिज़ भी लिखा तो यह देखिए mass upon volume density होती है क्या हाँ density होती है यानि कि P equal to density R T upon capital M तो P by rho P by rho या फिर simple P upon rho is equal to R T upon M यानि कि इस P by rho की जगे में क्या लिख दूँ R T upon M लिख दूँ लिख सकते हैं और कि यह भी formula use कर सकते हैं प्यार वच्चो गामा और P by rho की जगे क्या लिखे हैं R T upon N तो R T upon N लिख लीजे जल्दी से तो दोनों formula काम आएंगे numerical purpose के लिए तेक है इसमें AI triple E per एक बार सवाल पूछा गया यानिके J-man's पर और NEET में तो काफी बार या formula ही पूछ लिया था कि P by rho क्या होता है और CET में simply formula पूछा जाता है formula और formula best question तो यहां से इसमें पता चलता है कि V equal to क्या है square root of gamma R T upon N camera चेख करता हूँ चल भी रहा है के नहीं चलिए चल रहा है तो gamma तो क्या है ratio है specific heat का R क्या है gas constant ठीक है इसको SI में रखेंगे T temperature है इसको भी SI यानिके Kelvin में रखेंगे Kelvin जब जरूत पड़ेगी तो M क्या है molar mass तो molar mass जैसे oxygen के हम बात करते है तो इससे oxygen को अगर हम लिखता है Kewal oxygen 8 oxygen 16 so 8 STP 8 STP standard temperature and pressure इसके 22.4 लिटर में इतका molar mass कितना 16 लेकिन O2 decide होता है आरेच चलो चाहूँ आसाने से बता देचा हूँ O2 molar mass कितना 16 16 32 gram समझे मारता है याने कि 8 O 16 होता है O2 मतलब क्या 16 लेकिन जूटर 32 32 gram ठीक है तो यह है molar mass molar mass student यहाँ पर kilogram में रखना मैं यह बताना चाहरा हूँ ठीक है क्योंकि हमने जो याद कर रखा होता है वो gram में याद कर रखा होता है तो kilogram में लिखना है क्योंकि SI unit लिया है तभी तो velocity meter per second आएगी SI में अना वना कुछ और आजाएगा ठीक है कुछ और मनलब unit same नहीं रहेगा ठीक है चलिए लिख लिजी इसे फिर हम आगे बढ़ते हैं आगे एक सवाल करते हैं student चलिए सवाल लिखा जाए air tripling 2008 माय हुआ है सवाल है यह the speed of sound in oxygen the speed of sound in oxygen bracket में दिया है O2 at certain temperature at certain temperature is 460 meter per second ठीक है 460 meter per second the speed of sound in helium the speed of sound in helium helium is is HRM helium is at the same temperature at the same temperature will be और bracket में लिखा है assume both cases to be ideal both cases to be ideal और option A, B, C and D okay क्या जाएगा option A दिया है 500 आएगा क्या वो तो नहीं पता 500 है दूसरा है 650 650 meter per second option C 330 330 and लास्टली 1420 चली है तो speed of sound का फॉर्मूला अपने पास ये है गामा P अपॉन रो ठीक है तो gas is medium में ट्रेवल कर रही oxygen और helium क्या गैस है यानकि sound is traveling in gas medium so we have a formula वेकल टू इसकोई रोट अपॉन रो according to Leplass correction formula Newton's formula we can't use because of error ठीक है उसे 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 करना ही नहीं और यहाँ temperature की बात होरी हम temperature वाला फॉर्मूला जानते हैं क्या gamma R T अपॉन N साही है तो हम क्या गरते हैं कि velocity of oxygen इसने दिया है कितना 460 meter per second ओके the speed of sound in helium helium में पूछा है ओके oxygen जो है student वो diatomic है या monatomic to be continue बेच में इक छोटा सा break हो गया था velocity of oxygen कितना दिया है 460 meter per second velocity in helium हमें फैयंट करना है तो oxygen जो है वो क्या है diatomic है तो diatomic gas है तो gamma कितना आजाएगा 1.4 है helium कैसा है monatomic है तो monatomic है तो gamma इसके लिए कितना हो जाएगा 1.6 तो check करना है कि दोनों के लिए के temperature सेम रखा जाए temperature क्या रखा गया है सेम तो हम इस formula को ही उज़ करेंगे temperature क्या रखा गया है सेम रखा गया है तो helium के लिए helium गार केस में आपको इस बिड़ बता है ठीक है देखते है बहुत ही आसान है इतना आसान तो में अपने G1 काल में नहीं देखा है तो velocity of helium हम फाइंड करना है और velocity of oxygen तो क्या आजाएगा helium का formula helium अपन oxygen लिखता हूं डायरेक्ट है गामा of helium into RT upon molar mass of helium divided by gamma of oxygen RT molar mass of oxygen M auto लिखा है molar molar mass of oxygen ठीक है ना चली हो तो ये value हम पता है और ये निकालना इसलिए में रइश्यो निकाला है ठीक है आसान सी बात तो square root में दोनों को एक साथ लिख देते हैं गामा of helium RT upon molar mass of helium into गामा of oxygen RT molar mass of oxygen RT से RT cancel हो गया तो अब value put कर देते हैं तो value put करते हैं कहां पहुँचेंगे देखते हैं helium लिखा ना oxygen nature लिखा ना चलिए तो velocity of helium over velocity of oxygen गामा of helium कितना गामा for helium it comes out to be कितना है monoatomic है 1.6 है ना चलिए molar mass of oxygen 32 molar mass of helium 4 हो गया molar mass sorry गामा of oxygen it's 1.4 करेक्ट ओक्की oxygen वाले भी split को फोर्मूला multiply कर देते हैं V helium is equal to V oxygen into point से point हट जाएगा यानकि 16 into 32 upon 4 into 14 calculation mistake हो तो देख लेगा ठीक है और oxygen का कितना है 4, 6, 0 multiplied by this तो इसको multiply करो solve करो option आप comment कर सकते हैं जैसे दोधी इंस्ट्रेंट है जो कासी एक्टिव है तो कासी अच्छी बात ही है कि वो answer देते हैं I appreciate their effort ठीक है लिखे इसे और एक अंतिम सवाल मैं आपको homework के लिए भी देता हम same ऐसा ही कुछ ज़्यादा hard नहीं है आपको comment करना जरूर नहीं answer आप चाहें तो मुझे screen short भी भी भीज़वा सकते हैं कि हाँ यह answer आता है ठीक है न उससे एक मुझे संतोस्टी मिल जाएगी हाँ आप पढ़ रहे हैं और आप homework कर रहे हैं इतना भी किया तब भी काफी है चलिए अगला सवाल है the constant gamma यह आपके लिए हम वक्र रहेगा मैंने करने वाला ऐसे constant gamma for oxygen oxygen as well as hydrogen as well as hydrogen is 1.40 1.40 given है ठीक है अब given ही क्या है तो में पता ही था नहीं देता तब ही चल जाता है कि नहीं तो उनों क्या है डाएटों में गया से तो मह 1.4 तो हना ही था चलिए if the speed of the sound in oxygen in oxygen in oxygen is कितना this one is given 470 meter per second 470 meter per second what will be the speed in hydrogen what will be the speed in hydrogen at the same temperature and pressure at the same temperature and pressure अच्छा भी आपने एक सवाल धिहान दिया होगा भी जो मैंने फॉर्मूला करवाय था helium अपन oxygen जो भी लिखा था उसे मॉलर मास में ग्राम में लिखा था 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 है ना आपने सोचा होगा आप मैंने का किलो ग्राम में क्यूंकि रेशियो था ना तो ग्राम में लिखा या kilogram it will get cancelled out, doesn't matter अगर अप्लाई करें तब उस चीज को धिहान रखना है ठीक है तो इसका फॉर्मूला देखें, गामा दिया है oxygen के लिए गामा दिया है hydrogen के लिए 1.4, 1.4 मॉलर मास इसका हम जानते हैं अधिशिएफ ना, 32, 32, hydrogen का कीटना हो जाएगा तो, चलिए इसके बाद आपको क्या कर देना, apply कर देना कोई calculation mistake हो, तो यू can tell, ठीक है चलिए वाइस वही करना है और अधिट दिया है oxygen में और आपको निकालना कहा है, hydrogen निकाल देना आंसर इसका आएगा आपका 1880 1880 meet up पर से cross check कर लेना नहीं आएट मुझे बताना और अगर answer आता है तो मुझे आप screenshot बिजवाईए ताथ मुझे संतोष्टिय हुआ क्या आप कर पाए ठीक है चलिए हाँ सही है यही है अगला student क्या करने वाले हैं अगला यह करने वाले हैं कि next lecture में हम क्या करने वाले हैं next lecture में पढ़ेंगे factors which can which effect the speed of sound ठेक है कौन-कौन से factor है जो effect कर सकते हैं अच्छा इतन फोड़ा hint भी देंगे हैं कि यहाँ पर कहा temperature और pressure दोनों same है temperature और pressure दोनों same है तो क्या करें तो यह करो कि कोई साभी formula लगा सकते हैं चलो आप कर लेना चाओ तो यह भी कर लेना यह formula लगाओगे तब भी हो जाएगा gamma p upon rho और वो लगाओगे तब भी हो जाएगा ठीक है क्योंकि pressure same है pressure will cancel out gamma will cancel out rho और वो बचेगा पर वो क्या लिखेंगे जो भी लिखना चाओ तो इसे एक साथ आज का lecture हम complete करते हैं और आपको कोई doubt आए या कुछ भी समझे ना आए तो आप मुझे बताए अगे टाटा